हमारे आज के ट्रेंड सेटर स्टार हैं Dharamdev Pishorimal Anand, जिनका जन्म हुआ था 26 सितंबर सन 1923 में। जी हाँ, जिन्हें हम जानते हैं देवानंद के नाम से। देव साहब के डायलॉग बोलने के स्टाइल और उनके एक ख़ास अंदाज में सिर हिलाने को बहुत सारे स्टार्स ने कॉपी किया था। देव साहब का अफेयर तब की मशहूर एक्ट्रेस suraiyaa के साथ था, लेकिन ये शादी किसी कारण से ना हो सकी। तब देव साहब ने विवाह किया kalpnakartik जी से, जिनका असली नाम मोना सिंह था। रिपोर्टों के मुताबिक देव साहब के काला सूट पहनने पर रोक लगा दी गई थी, क्योंकि उन्हें काले सूट में देख करके तब की लड़कियां बिल्कुल पागल हो जाती थीं और आत्महत्या तक करने पर उतारू हो जाती थीं, इसलिए उनके काला सूट पहनने पर रोक लगा दी गई थी। ये खबर कितनी सच है ये तो नहीं मालूम, लेकिन हाँ, देव साहब ब्लैक सूट में बहुत हैंडसम लगते थे। देव साहब ने लगभग साठ दशक तक फिल्मों में काम किया और अपने से बहुत छोटी उम्र की हीरोइंस के साथ भी उन्होंने अपनी जोड़ी बनाई। अपनी आत्मकथा में उन्होंने लिखा है कि वो jeenataman जी से प्यार कर बैठे थे। उस समय देव साहब थे लगभग 48 साल के और जीनत जी थी 20 साल की। देव साहब को एवरग्रीन हीरो भी कहते थे, सदाबहार Dev Anand. देव साहब को भारत का ग्रेगरी पेक भी कहते थे। यूं तो देव साहब ने बहुत सारे ट्रेंड सेट किए थे, लेकिन उन्होंने जितने लंबे समय तक फिल्मों में रहने का रिकॉर्ड कायम किया और हीरो बने रहने का, वो और कोई एक्टर नहीं कर पाया। 3 दिसंबर 2011 को लंदन में देव साहब इस दुनिया को छोड़कर चले गए, लेकिन अपने चाहने वालों के दिलों में देव साहब ऐसे ही बने रहेंगे। देव साहब को हार्दिक श्रद्धांजलि।